नमस्कार। पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि बच्चों के सुरक्षित भविष्य के लिए या कहिए कि उनकी शिक्षा के लिए, उनकी शादी के लिए आपको बचत और निवेश करना कितना ज़रूरी है और किस-किस तरह से आप निवेश कर सकते हैं। लेकिन जब हम कोई निवेश करते हैं या कोई प्लानिंग करते हैं तो फिर हमें बहुत सावधानी भी बरतनी चाहिए। बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको ध्यान में रखा जाना चाहिए। कई बार छोटी चीज़ों को या कहिए कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ों को हम नज़रअंदाज कर देते हैं और बाद में हमें उसका खामियाजा भुगतना पड़ता है। तो ऐसी किसी परिस्थिति से बचने के लिए ये ज़रूरी है कि आप पहले ही पूरी सतर्कता बरतें। तो पहली जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो ये है कि आप अपने लक्ष्य तय करें। देखिए, बच्चा आपका है, जब वो थोड़ा बड़ा होगा, स्कूल में जाएगा, फिर वो अंडर ग्रेजुएट होगा, ग्रेजुएट होगा, तो अलग-अलग समय के लिए अलग-अलग डिमांड होंगी। जो प्राइमरी स्कूल की फ़ीस होगी या फिर कॉलेज की होगी या फिर टेक्निकल एजुकेशन की होगी, हायर एजुकेशन की होगी, उसमें बड़ा अंतर होगा। और इस दौरान जब आपका बच्चा अभी स्कूल में है और फिर वो विश्वविद्यालय में जाएगा तो समय काफ़ी निकल जाएगा। इस निकले हुए समय में महंगाई भी काफ़ी बढ़ जाएगी। तो ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अपने लक्ष्य तय करें। ये तय करें कि मुझे किस समय में कितना पैसा चाहिए और फिर ये तय करें कि इन लक्ष्य की पूर्ति के लिए आपको किस-किस तरह से अपने निवेश को प्लान करना है। दूसरी बात जो कि पहली बात से ही जुड़ी हुई है वो ये कि महंगाई का आकलन जरूर करें। आज जो चीज़ जितने में उपलब्ध है आने वाले समय में उतने में नहीं होगी, उसके रेट बढ़ेंगे, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो ट्रांसपोर्टेशन हो या हॉस्टल फीस वगैरह, सारी चीज़ें महंगी होने वाली हैं। अब देखिए कि 10 साल में एक मोटे अनुमान ये है कि 10 साल में 3 गुना से ज़्यादा फीस बढ़ी है। तो अगर हम इस हिसाब से देखें तो अगले 10 साल में भी 3 गुना हो जाएगी। यानी अभी कोई कोर्स अगर 20 लाख रुपए का है तो वो 60 लाख रुपए का हो जाएगा। अगर आपका बच्चा 15 साल में जाने वाला है तो फिर आपको उस हिसाब से कैलकुलेट करना चाहिए और फिर उस हिसाब से अपना बचत, अपने निवेश को प्लान करना चाहिए। तीसरी एक बड़ी कॉमन सी बात है जो हमारी इंडियन सोसाइटी है उसमें होता ही है कि हम बच्चों के लिए क्या करते हैं कि एक प्लान ले लेते हैं और जनरली वो इंश्योरेंस प्लान होता है और हम ये मान लेते हैं कि हमारे बच्चों की जो ज़रूरतें हैं वो इस प्लान से पूरी हो जाएंगी।
लेकिन क्या ये सही है? आप इसको गंभीरता से देखिए कि आपने बच्चे के लिए क्या प्लान लिया है और बच्चे की ज़रूरतें क्या इससे पूरी हो रही हैं भविष्य में। अगर नहीं हो रही हैं तो फिर इस चीज़ को आप करेक्ट करिए, अपने निवेश के प्लानिंग को फिर से करेक्ट करिए और जो भी ज़रूरी कदम है वो तत्काल भी उठाइए। देखिए, भारतीय समाज में एक और बात बहुत ही होती है कि चाहे वो हम पढ़ाई के लिए देखें या फिर शादी ब्याह के नज़रिए से, बच्चे के जन्म के समय से ही हम करते क्या है कि सोना खरीदना शुरू कर देते हैं। लेकिन सोना सबसे बेहतरीन निवेश नहीं है। उसका जो भी रिटर्न है वो ऐसा नहीं कि दूसरे रिटर्न से वो आपको ज़्यादा दे रहा है, तो आपका सोना पड़ा ही रहेगा या फिर उसमें जितनी वृद्धि होनी चाहिए आपके निवेश में, जितना आपने पैसा खर्च किया है सोना खरीदने में, उतनी नहीं हो रही है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप परंपरागत जो निवेश की पद्धतियां हैं उनसे तुलना करिए और फिर अपनी ज़रूरत के हिसाब से कोई अच्छा प्लान लीजिए, चाहे एसआईपी लीजिए या पीपीएफ लीजिए। पिछले वीडियो में जो भी मैंने आपको बताया था। और इस वीडियो में मैं आपको फिर ये दोहराना चाहूँगा कि अगर आप परिवार के मुखिया हैं, अगर आप परिवार के ब्रेड विनर हैं, परिवार की जिम्मेदारी आपके ऊपर है, तो सपने देखने से पहले सुरक्षा बहुत ज़रूरी है और आपको इसके लिए एक टर्म प्लान खरीदना ही चाहिए। और ये देखते हुए कि आपके परिवार के खर्च कितने हैं, आपके बच्चे की शिक्षा पे कितना खर्च होना चाहिए, कितना खर्च होने का अंदाजा अंदाजा है, और ये सबको कैलकुलेट करके एक कोई अच्छा सा टर्म प्लान खरीदिए, ताकि भगवान न करे कि अगर आप किसी भी वजह से इस दुनिया में न रहें तो आपको परिवार को कोई दिक्कत का सामना करना पड़े। तो बाल दिवस के अवसर पर हमने दो वीडियोस बनाई, उसमें बच्चों के बारे में निवेश के लेकर के और बच्चों के लिए निवेश करने के समय क्या सावधानी रखनी चाहिए, ये जानकारी आपको दी। आगे बचत और निवेश की दूसरी योजनाओं के बारे में, दूसरे अच्छे कंसेप्ट को लेकर भी आपके सामने हम आते रहेंगे। तब तक आप हमारे वीडियोस को देखिए, मेरे चैनल को पसंद करिए और सब्सक्राइब जरूर ही करिए। धन्यवाद।